आज हम जो यहाँ आप सब बैठे हैं, मैं आज आप लोगों के प्रश्नों के उत्तर देने के लिए यहाँ नहीं बैठा। पहली बात, उसका एक कारण है। आज तारीख है 25 फरवरी 2018। ओशो कुंभ में 19 21 19 जनवरी को मैं लास्ट टाइम बात किया था। 19 जनवरी के बाद मैंने बीच में एक पॉज लिया, क्योंकि मुझे मनोविज्ञान पे चिंतन करने की बहुत ज़रूरत नहीं है जिसके लिए मुझे पॉज लेना पड़े। लेकिन मैंने एक महीने का जो वक्त लिया वो सिर्फ इसलिए लिया कि आखिर भूल कहाँ हो रही है, वो चाहे मुझसे हो, चाहे अभी तक होती आई हो, चाहे ध्यान से संबंधित, चाहे जो भी। मैंने इस पे कि मुझसे क्या फूटता है इसके लिए एक पॉज की ज़रूरत मुझे थी। मैं चुप बैठा और आज जो मैं कह रहा हूं वो मुझे कहना है, जो इतने दिनों के बाद पॉज के बाद आज मुझसे फूट रहा है। और यहां पे मैं एक व्यक्ति की समस्या कि उसको ध्यान नहीं घट रहा, किसी की समस्या कि उसको बीवी से और बच्चों से नहीं बन रही, किसी की समस्या कि वो व्यवसाय नहीं चल रहा, इनकी बात करने नहीं बैठा। बहुत हो गया, बहुतों की बीवियां सेटिस्फाई हो गई तो क्या हो गया, बहुतों को ध्यान घट गया तो क्या हो गया। आखिर कुछ तो है जो बहुत बड़ी भूल होती आई है और वो सबसे होती आई। अतीत के सभी धर्मों से एक भूल होती आई और वो भूल धर्मों की नहीं है, वो भूल है करुणा की भूल। उस धर्म के जो भी संस्थापक थे उनकी करुणा से एक भूल होती आई। मैं, आप सब जानते हैं मेरे बारे में, जो नहीं जानते हैं वो पिछले के वीडियो में सुन लें, कोई वीडियो हटाएगा नहीं, कोई हटाया नहीं जाएगा। जो भी यूट्यूब पे, जो भी कहीं पे भी जो भी बातें पड़ी हैं वो भी सबको जानना ज़रूरी है कि एक व्यक्ति ने किस ढंग से कैसे कैसी बातें कहने की कोशिश की। इसलिए मैं कह रहा हूं कि सब जो अतीत जानना चाहते हैं मेरा या मेरे कार्यशैली का, वो बाकी के वीडियो में जाके मेरे अतीत को जान सकते हैं। लेकिन अब यहां पे अतीत की बात ना करते हुए मैं कुछ भविष्य की बात करना चाह रहा हूं। अभी तक हुआ यह है कि जब जब किसी व्यक्ति ने कुछ जाना और जगत को देने की कोशिश की, तो उस जगत की कोशिश में, देने की कोशिश में उसके पीछे जो कारण रहा वो करुणा रहा। लेकिन करुणा जो है, क्या वो व्यक्तिवादी होती, समाजवादी होती, भविष्य उन्मुखी होती, अतीत उन्मुखी होती, वो कैसी होती?
तो करुणा तो एक तरीके की प्रेम की बरसात है जो हो जाती है, लेकिन उस प्रेम की बरसात में कुछ भूलें हैं जिसके कारण दुनिया में सदा से झंझट था, है और चला आ रहा। वो भूल ये है कि इंसान जो भी सामने आता है हम उसकी समस्या से संबंधित बात करने लगते हैं। मुझसे जब भी कोई प्रश्न करता है, मुझे लगता है कि इसके प्रश्न को मैं उत्तर दूं, इसे शांत कर दूं, लेकिन कुकुरमुत्तों की तरह उठते हुए प्रश्नों के उत्तर देते देते हम असली समाधान पे कभी पहुंच ही नहीं पाते। पूरी जिंदगी हम घास के तिनके नोचते रहते हैं। ये सामान्य व्यक्ति भी करता है और बुद्ध पुरुषों से भी हम यही करवाते रहे। हम घास के तिनके नोचते रहे, समय के अनुसार फिर पानी बरसता रहा और नई नई घासें जमती रही। मन की घास सदा जमती रहती है, सदा जमती रहती है। तो यहां पे मैं भविष्य की बात करना चाहता हूं, मैं अतीत की कोई बात नहीं करना चाहता। लोग आते हैं मुझसे प्रश्न पूछते, शंकर ने क्या किया, राम कैसे थे, बुद्ध कैसे थे। तुम, तुम्हें ना बुद्ध होना है, ना शंकर होना, ना राम होना। असली बात यह है, दिमाग में बड़ा कचरा भरा हुआ है, तुम अपने ज्ञानों के प्रदर्शन करने बैठ जाते हैं, इससे कुछ नहीं होता। इससे ही तुम्हें ना तो आंसर मिलते हैं ना ही कुछ, बस थोड़ी देर के लिए मन की मकारियों को विराम मिल जाता है। तो मैं अब इन सारी बातों पे विराम दे रहा हूं। मैं ये बातें करूंगा, आगे चल के बातें कर लूंगा, लेकिन जो मैं करना चाहता हूं उसकी बात करूंगा। और मेरे अतीत को देखते हुए सब ये भी जानते हैं कि यदि अतीत के किसी बुद्ध पुरुष से मुझे प्रेम रहा, लेकिन वो व्यक्ति से प्रेम नहीं है, वो उसकी कार्यशैली से प्रेम रहा, तो मुझे ओशो से प्रेम रहा, आप सब जानते हैं। लेकिन अभी बैठे-बैठे यूं ही ख्याल आया कि मैंने ओशो के जीवन को जब देखो तो उनके अंतिम समय में जब वो शरीर छोड़ रहे थे तो उससे पहले उन्होंने चार छह मित्रों के बीच अपनी बातें रखी। तो उन्होंने कहा कि मैं पूरी जिंदगी लोगों के प्रश्नों के उन प्रश्नों के उत्तर देता रहा जो प्रश्न वो उठाते रहे। राम पे, बुद्ध पे, महावीर पे, जीसस, सब पे बोलते रहे, लेकिन किसी ने नहीं पूछा भगवान आप क्या चाहते हो। और अब जब जा रहे हैं तो अंदर से ये उठ रहा है कि हम क्या चाहते हैं, वो तो बात रही गई।
हम क्या चाहते हैं वो तो बात रह ही गई। कहानी वहीं से शुरू कर लेते हैं। वो गए, हम भी अपने मरते वक्त यही बात कहें कि हम क्या चाहते थे वो तो रह ही गया। तो हम जो चाहते हैं अब हम उसकी बात करेंगे। हम जो चाहते हैं हम उसकी बात करेंगे। और वो बात यह है कि हम इस चीज़ का चिंतन नहीं करेंगे कि एक एक व्यक्ति, एक व्यक्ति जो आए वो अच्छा हो जाए। ये तो धंधा है, ये तो व्यवसाय के लिए ज़रूरी है कि हम एक एक व्यक्ति पे काम करें। लेकिन इस जो जगत को ज़रूरत है वो कुछ ऐसी ज़रूरत है कि एक चीज़ ऐसी दी जानी चाहिए जो सभी के लिए बहुत ज़रूरी है, जो सभी के लिए बहुत ज़रूरी है। आप सबके घर हैं, सबके मकान हैं, आप लोग यहाँ बैठे हैं, थोड़ा हूँ हाँ भी कर दिया करिए ताकि लगे कि आप लोग बैठे हैं, नहीं तो लग रहा है कि हम ही बोल रहे हैं,
हाँ।
हाँ है।
है ना। तो आप सबके मकान हैं, आप सबके मकान में जरूरी नहीं है कि सबके यहाँ टीवी हो,
हम्म।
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 या टीवी हो तो जरूरी नहीं है सबका एक साइज का हो।
हम्म।
आप सबके मकान में किचन डिफरेंट हो सकता है, टीवी, लेटने की सब व्यवस्था डिफरेंट हो सकती है, सब सब अलग-अलग हो सकती हैं, सबके घर में अलग हो सकती हैं। लेकिन क्या कोई बताएगा कि कॉमन चीज क्या है जो हर एक के घर में एक जैसी होती है?
एक दूस मतलब अ, बंदे से लगाना जैसे और
फिर भी चलिए आपने बंदिश बोल दिया, और कोई बोलना चाहे, कोई सो बताए कि हर घर में क्या है जो कॉमन है और जो बहुत जरूरी भी है।
इमोशंस।
अ, प्रेम को पाना।
हाँ।
और बोले, आप बोले, थोड़ा सा बोले, मुझे सहयोग होगा मेरी अपनी बात कहने में।
हाँ।
इमोशंस।
प्रेम को पाना।
यही तो झंझट है,
अ, झगड़ा।
यही तो झंझट है। सब कोई इमोशन की, कोई किसी की, कोई
सब आनंद पाना चाहते हैं।
छोड़ दीजिए ये भी सब बातें।
हाँ।
मैंने कहा ना यही सब चीजें हमने, हमने एक बुद्ध पुरुष से सिर्फ यही उम्मीद की कि वो प्रेम, करुणा, आनंद इन्हीं सब के बारे में लेक्चर देता रहे।
हम्म।
नहीं, हर घर में एक चीज है जो जरूरी होती है और वो है आईना। एक आईना होता है, सबके काम का होता है।
हम्म।
एक आईना मात्र ऐसी चीज है जो हर घर में होता है और सबके काम का होता है, सब यूज कर लेते हैं।
हाँ सही है।
और किस काम आता है वो आईना?
खुद को दिखाने के लिए।
खुद को निखारने के लिए। तो इस जगत को, मैं एक धार्मिक व्यक्ति चलो हूं उसके नाते ही कह रहा हूं, इस जगत को हम कौन सा ऐसा आईना दें कि जिससे जगत अपना चेहरा सुधार सके।
कम्यून।
कम
वो तो आप मेरी बात पे ही आ गए।
जीने का ढंग।
मैं मैं थोड़ी सी कुछ चीज़ें कहना चाहता हूँ, क्योंकि आप बच्चे मेरे साथ रहते हो तो वो चीज़ थोड़ी सी आप लोगों को। मैं कुछ बात कहना चाहता हूँ। क्या कोई नियम ऐसा दिया जा सकता है जो सब लोगों पे लागू हो?
नहीं।
धर्मों से भूल क्या हुई?
नहीं।
अतीत के धर्मों से भूल ये हुई कि कोई एक बुद्ध जब अपने घर से निकला, परेशान था, उसके घर में आईना नहीं था जिससे वो अपने को पहचान सके, तो जब वो घर से निकला तो उसने जिस शैली के तहत अपने को पहचाना, उसने वही शैली जगत को दे देनी चाहिए। उसको देने में एक नियम खड़े हुए। बुद्ध ने कहा, मेरी शैली है कि तुम मांसाहार नहीं करोगे, मेरी शैली है कि तुम ध्यान करो, विपसना करो। उसने अपनी वो शैली दे देनी चाहिए। लेकिन क्या ये शैली और बुद्ध पुरुषों से मैच खाती?
नहीं।
क्या एक कोई शैली है जो सबको दी जा सकती?
नहीं।
बिल्कुल नहीं।
यही कारण था कि दुनिया में इतने धर्म खड़े होते चले गए। मेरे शहर में एक चाय की दुकान है जिसका जिक्र मैं कई बार करता हूं। मेरे शहर में एक रेस्टोरेंट है, छोटा सा क्वालिटी रेस्टोरेंट, रेस्टोरेंट वो स्टेशन के बाहर। अब मुझे क्यों बहुत सालों से वहां नहीं हूं तो पता नहीं, लेकिन जब मैं वहां था तो उस समय उस रेस्टोरेंट पे बहुत चाय, हजारों चाय बिक जाती थी। लेकिन दुकानें तो बहुत हैं, उसकी हजारों क्यों बिकती हैं? मैं इस पे चिंतन किया करता था कि यार इसका बहुत बिकता है माल। तो एक दिन मैं वहां बैठा हुआ था और वो बैठे हुए चीज ऐसी थी कि एक व्यक्ति वहां पे चाय पीने आया और उसने वहां पे कहा कि भाई एक चाय बना देना, थोड़ी सी पत्ती कड़क कर देना, चीनी थोड़ी कम रखना। तो वहां का वेटर, एक अदना सा वेटर, उसने कहा भाई साहब आप यहां से जा सकते हैं, यहां आपके लिए चाय नहीं है। उसने कहा क्या मतलब है? उसने कहा भाई साहब हम यहां चाय अपने हिसाब से बनाते हैं, आपको पीनी हो पिए, नहीं पीनी हो ना पिए, लेकिन हम हर एक के टेस्ट के हिसाब से चाय नहीं बनाते। तो अब यहां पे दो विज्ञान आए। पहली तो बात यह है कि बहुत से बाबा लोग ऐसे बैठे हैं जो जो आता है उसके टेस्ट के हिसाब से चाय बना देते हैं। वो सिर्फ एक छोटा सा धंधा धंधा सिद्ध होता है। कोई निर्मल बाबा किसी को रसगुल्ले खिला के वो सब सेटिस्फाई उनको कर दिया, वो एक धंधा सिद्ध होता है। जगत कल्याण में उसका कोई काम नहीं होता।
नहीं।
फिर दूसरा एक और चीज होती, दूसरी होती वैसी कि चाय की दुकानें बनी हुई हैं, जैसे बुद्ध ने कहा मेरी चाय की दुकान मैं अपनी मर्जी की बनाऊंगा, जिसको लेना हो आ जाए, जिसको लेना हो ना आए। अब ऐसे बुद्ध बैठे हैं, महावीर बैठे हैं, ओशो बैठे हैं और बहुत तमाम बैठे हैं, जिसको जिसको अपने अपने गुरुओं की याद आ रही हो वो उनको भी जोड़ ले।
इससे हालत ये हुई कि आदमी फटता चला गया। किसी को ये स्वाद पसंद तो वो उसको अच्छा कर रहा, दूसरे को गाली दे रहा। इससे संसार में झंझट पैदा हो गई। अब मेरे पास ये प्रश्न है कि मैं कौन सी चाय की दुकान खोलूं? मैं अपने टेस्ट की खोलूं तो एक धर्म और बढ़ जाएगा। मैं आपके टेस्ट की खोलूं तो मेरा धंधा तो चमक जाएगा, जैसे अंबानी कहते थे कर लो दुनिया मुट्ठी में। हम सबने मुट्ठी में मोबाइल कर लिया, वो तो चमक गए, हम सबके हाथ में मोबाइल भी नहीं है। ये भी नहीं चलने, मुझे कोई धंधा भी नहीं करना। तो बात ऐसी है कि यहाँ पे मैं अपने स्वभावगत जो भविष्य देखता हूँ मैं उसकी बात करूँगा। मैं जो भविष्य देखता हूँ मैं उसकी बात करूँगा, ना कि मैं उसकी बात करूँ कि जो आप भविष्य चाहते हो। हुआ यह है कि हमने सोए लो, हुए लोगों की जिज्ञासा के तहत जागे हुए लोगों से यह चाहा है कि सोए लो, हुए लोगों के लिए एक दुनिया का निर्माण कर दें, और उससे ही एक भूल होती चली गई कि दुनिया आज भी बड़ी अच्छी स्लीपिंग में है, बहुत अच्छी सोई हुई। मुझे इस दुनिया को जगाने का भी कोई बहुत इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन दो चीजों पे चिंतन करता हूँ तो इसका उत्तर मिल जाता है। दो चीजों पे चिंतन करने से इसका बिल्कुल सही समाधान मिलता है कि क्या किया जाना चाहिए। पहला चिंतन है कि एक व्यक्ति संन्यास की तरफ उत्सुक क्यों होता है, पहला प्रश्न। और दूसरा प्रश्न है, जो संन्यास की तरफ उत्सुक होता है उनमें से जो लोग उपलब्धि तक पहुँच गए हैं फिर उसके बाद वो क्या कर रहे हैं। भाई दो ही प्रश्न है। एक तो यह कि एक आदमी परेशान था, घर से निकलता है, तो क्यों निकलता है उस पर चिंतन करना है, और जो परेशानी से मुक्त हो जाता है फिर वो क्या करता है उस पर चिंतन करना है।
सही।
तो पहली बात यह है कि एक व्यक्ति संन्यास की तरफ तभी बढ़ता है जब परिवार और समाज उसकी आत्मा को खिलने में सहयोगी नहीं होता। यह मैं बहुत बार पहले भी कह चुका हूँ कि संन्यास का अर्थ ही होता है कि अब सामाजिक परिस्थितियों में मेरी चेतना का खिलना संभव नहीं है, इसलिए मैं अपनी चेतना को खिलने के लिए घर का त्याग करता हूँ और संन्यास की तरफ बढ़ता हूँ।
या।
अब फिर जो बढ़ गए, बुद्ध बढ़ गए, महावीर बढ़ गए, बहुत से लोग घर त्याग के बढ़ गए, उनमें पहुँच भी गए। फिर अब जंगल छोड़ के वो शहर आते हैं, समझाते हैं, अच्छे हो जाओ, ऐसा घर बनाओ, ऐसे नियमों का पालन करो। वो फिर समाज को अच्छा करने लग जाते हैं। एक आम आदमी भी अपने बच्चों को वो दे देना चाहता है जो उसे नहीं मिला, और यही एक बुद्ध पुरुष भी कर रहा है, यही एक बुद्ध पुरुष भी कर रहा है। लेकिन वही भूले हैं जिनकी मैं भी पहले चर्चा कर चुका। जब बुद्ध पुरुष करना कुछ शुरू करता है तो वो भी एक झंझट कर देता है लोगों को जगाने का। आज तक धर्मों का मूल आधार रहा कि कैसे लोगों को जगाया जाए, मूल आधार ये रहा। जबकि जगाने के प्रोसेस का अगर पता हो तो जब तक एक अच्छा एनवायरनमेंट ना दिया जा सके तब तक जगाया नहीं जा सकता।
बिल्कुल।
वो चाहे एनवायरनमेंट आश्रम का हो, आश्रम भी एक परिवार ही है, एक थोड़ा सा बड़ा परिवार है, वो एनवायरनमेंट चाहे परिवार का हो। तो मुझसे दो ही तरीके के लोगों ने क्वेश्चन पूछे, स्वामी जी मैं जागना चाहता हूं, मैं क्या करूं, घर में मन नहीं लगता, घर में सपोर्टिव नहीं है। तो दो ही प्रश्न आते हैं, कैसे घर वालों को सहयोगी बना लूं, अब मैं एक साथ दस लोगों को कैसे समझाऊं, अब उनके परिवार वालों को कैसे समझाऊं कि तुम इनको ऐसे सहयोग करो। व्यक्ति व्यक्ति की काउंसलिंग करूँगा तो मैं तो पूरी जिंदगी दस परिवारों को भी सही कर दूँ, ऐसा बड़ा मुश्किल है, ऐसा बड़ा मुश्किल है। दूसरी तरफ मैं उसको जागरण की बात सिखा दूँ, और जागरण की बात सिखाने में अब एक व्यक्ति को तो सिखाया नहीं जा सकता। अब एक व्यक्ति पे पूरा जोर मारूं तो वो भी एक लंबी प्रक्रिया का हिस्सा हो जाएगा। तो फिर वही होता है कि एक एक व्यक्ति पे काम करके मेरा जीवन चुक जाता है और अंत में पता लगता तेरे दिल की तो कहते रहे, मेरे दिल की तो रही गई, मेरे दिल की तो रही जाती है। अब यहां पे इसके संबंध में जो मैंने कहा कि एक आईने की जरूरत है, एक आईने की जरूरत है। वो आईना क्या हो सकता है, इसके संबंध में अनजाने में मैं बहुत समय से काम करता रहा था, मुझे पता भी नहीं था कि मैं जो कर रहा हूं ये एक दिन आईने की तरफ भी ले जाया जा सकता है। मैं परिवार को, एक ऐसे परिवार को हमेशा से खड़ा करने की कोशिश करता रहा जहां लोग बिना रिश्ते नातों के रहते हों।
हम एक परिवार को जिसको अभी जानते हैं, उस परिवार में माँ बाप भाई बहन जो हैं वो खून के संबंध होते हैं, जिनको हम परिवार कहते हैं। लेकिन वो खून के संबंध आते कहाँ से हैं? कोई एक गर्भ से निकल के आता है, कोई एक गर्भ से निकल के आता है, और गर्भों से निकल के आ के इकट्ठे हो जाते हैं, उन्हें हम एक परिवार कहने लगते हैं। तो हम कहते हैं हम गर्भों से ना निकाल रहे, हम उस गर्भ से निकल के जो परिवारों में रहे हैं, हम उस परिवार को एक गर्भ मान लेते हैं। वहाँ से निकाल के कुछ लोग लाए जा सकते हैं जो एक प्रयोग के रूप में इकट्ठे हो सकते हैं। अब उसको अगर हम आश्रम नाम दें तो फिर भूल हो जाएगी कि आश्रम शब्द लिख देंगे तो वहाँ मुसलमान नहीं आएगा। अगर हम अभी हम कोई मुस्लिम नाम दे देंगे तो हिंदू को फिर प्रॉब्लम है, फिर, फिर एक धर्म खड़ा हो सकता है। तो इसलिए कोई धर्म खड़ा ना हो, उसमें ओशो ने एक काम करने की कोशिश की, उन्होंने कम्यून कहा। अब अगर मैं कम्यून नाम दे दूँ तो वो भी एक प्रॉब्लम है कि वो भी लगेगा कि फिर ये तो ओशो वाला ही मामला है, फिर कम्यून नाम से ही फिर ओशो वालों के अलावा और दूसरे आएँगे नहीं, और जो आएँगे वो सब अपनी धारणा सोच के आएँगे। तो मैंने सीधी सी बात, एक मेरा नाम मान लीजिए सखा है, और जो रह रहे हैं वो भी सखा है, क्योंकि सखा के साथ दूसरे का संबंध सखा का ही हो सकता है।
बिल्कुल।
अगर मैं कहूँ कि मैं मित्र हूँ आपका, तो आप ये तो नहीं कह सकते मैं तेरा बाप, आप ये भी नहीं कह सकते मैं तेरी माँ।
नहीं।
मित्र का एक ही रिश्ता हो सकता है और वो है मित्रता। तो हमने इसको एक नाम दिया सखा परिवार। भाई एक सखा परिवार है। अब इस सखा परिवार को मैं ये चाहता हूँ कि यदि हम इस परिवार को खड़ा, अब ये मैं चाहता हूँ, यहाँ से शुरू होती है धर्मों का भविष्य। मैं भविष्य देना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ हम किस तरफ बढ़ रहे हैं। अगर हम पूरी मनुष्य जाति को देखें तो मनुष्य जाति को हम दो तरीके के प्रयोगों में बांट सकते हैं, एक वैज्ञानिक प्रयोग, एक धार्मिक प्रयोग। धर्मों के प्रयोग का परिणाम है कि समाज खड़ा है। विज्ञान के प्रयोग का परिणाम है कि हमारे यहाँ बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट और ये सब चीजें, लग्जरी सुविधाएँ हैं, यही तो है।
गैजेट्स।
लेकिन धर्मों के एक्सपेरिमेंट ने दुनिया को खंड खंड करा, तोड़ के फेंक दिया। और वैज्ञानिकों के प्रयोगों का परिणाम है कि उन्होंने जोड़ के फेंक दिया। हर घर में एक टीवी है, वो हिंदू मुसलमान जानता ही नहीं, वो तो सबके आगे एक सा चलता है।
तो सही मानों में देखा जाए तो हम अभी तक दो तरीके के लोगों की जो खोज हुई, बुद्ध ने खोज की, लेकिन बुद्ध की खोज से दुनिया एक नहीं हो पाई। क्या पूरी दुनिया बौद्ध हो सकती? क्या पूरी दुनिया क्रिश्चियन हो सकती, हिंदू हो सकती? नहीं हो सकती। एक होने की कोशिश में ही एक दूसरे का शोषण शुरू होता है। इस्लाम चाहता है कि पूरी दुनिया पर फैल जाए, आतंकवाद फैल गया। अब हम इस्लाम को जानते हैं कि पूरी दुनिया में फैला है इस्लाम आतंकवाद। अगर हिंदू ऐसा देना चाहेंगे तो फिर हिंदू आतंकवाद फैल जाएगा, क्रिश्चियन देना चाहेंगे तो क्रिश्चियन आतंकवाद फैल जाएगा।
बिल्कुल।
हम्म।
तो धर्म के नाम पे जब भी देने की कोशिश की जाएगी, हम कहीं ना कहीं आतंकवाद फैला देंगे।
हम्म।
लेकिन हमने सुना टीवी आतंकवादी, फ्रिज आतंकवादी, आतंकवादी मोटरसाइकिल, आतंकवादी कार, हमने नहीं सुना, हम सुन भी नहीं सकते।
नहीं सुना।
तो इसलिए मेरा मानना यह है कि हम जो भी चीज डेवलप हो रही है, हम थोड़ा उस पर चिंतन कर लें। अब हम वैज्ञानिक चिंतन पे थोड़ी सी बात करेंगे ताकि आप मेरी बात को समझ पाएं कि मैं किस दिशा में ले जाने की कोशिश करता हूं। वैज्ञानिक चिंतन को हम पूरी स्वतंत्रता दे देते हैं, तो वैज्ञानिक चिंतन के बाद हम कहां पहुंच रहे हैं? वैज्ञानिक चिंतन अगर होता रहा तो वैज्ञानिकों की एक्सट्रीम पे एक ही खोज है कि हम मनुष्यता को बचा सकें, लेकिन पृथ्वी पे मनुष्यता दो चार करोड़ सालों तक ही रह सकती, इससे बात तो बदलनी पड़ेगी। इसके लिए वैज्ञानिक अभी से तैयार हैं कि वो कोई प्लानट ढूंढ रहे हैं जहां पे वो मनुष्यता को बसा सकें। तो अब एक बात सोचने वाली है, हम सिर्फ इंस्ट्रूमेंट को ही क्या दुनिया मानेंगे? हम क्या टीवी, फ्रिज, कारों को ही दुनिया मानेंगे? हम ये दुनिया तब मान सकते हैं जब ये सब भी हो और मनुष्यता भी हो।
बिल्कुल।
भाई टीवी पहुंचाना हो चांद पे पहुंचा दो, लेकिन चांद पे तो टीवी बाद में जाएगा, पहले आदमी पहुंचाओ जो टीवी देख सके।
हम्म।
और आदमी कौन सा पहुंचाओगे? लड़ाई झगड़े करने वाला, आतंकवादी? आतंकवादी।
अभी
अभी तो हम, अभी हमने बात की इस्लाम आतंकवाद है ना, कि हिंदू आतंकवाद या क्रिश्चियन आतंकवाद। अगर यूं ही चलता रहा तो एक दिन होगा पृथ्वी आतंकवादी, चांद आतंकवादी, मंगल ग्रह का आतंक, या कोई और ग्रह मिल जाएंगे जुपिटर का आतंक, ऐसे करके हम बातें करेंगे।
हम्म।
तो आज भी कितने भी ग्रहों खोज लो, कितनी भी कोई चीज खोज लो, लेकिन जब तक मनुष्यता सही से नहीं खोजी जा सकती, ना हमारा मनुष्यता का डेवलपमेंट किसी काम का, ना हमारे वैज्ञानिकों का डेवलपमेंट किसी काम।
फिर लौट के बाद फिर धर्म पे आ गई कि कहीं ना कहीं होना तो इंसान को ही अच्छा पड़ेगा। हम डेवलपमेंट की बात भी करेंगे तो इंसान को अच्छा होना पड़ेगा, लेकिन इंसान की एक मजबूरियों में एक मजबूरी है कि ये अतीत की तरफ बहुत देखता है, ये अतीत की तरफ बहुत देखता है। और अतीत की तरफ देखता है इसलिए है क्योंकि अतीत में उसे पता है कुछ चमकते सितारे रहे होते हैं। जैसे ओशो से लोगों ने पूछी कि भगवान बुद्ध के बारे में कुछ बता दें, आप कैसे रहे, शंकर के बारे में थोड़ा बता दें।
हाँ।
आप क्या सोचते हो बुद्ध से लोगों ने बुद्ध के बारे में पूछी होगी? बुद्ध से पूछी होगी, हे भगवान आप बताएँ कि पहले कैसे ध्यान करते थे, ऋषि मुनियों के कैसे काम होते थे। और आप क्या सोचते हो ऋषि मुनियों से ऋषि मुनियों के बारे में पूछी होगी? उनसे पूछी होगी कि भगवान बताएँ हम कहाँ से आए, हमारा जन्म कहाँ से हुआ। तो हम हमेशा अतीत में पूछते रहे। अब ओशो को गए हुए तीस पैंतीस साल हुए, तो वो सत्ताईस अट्ठाईस साल हो गए। अब सत्ताईस अट्ठाईस साल में अब मेरे पास लोग आते हैं, ओशो कैसे रहे होंगे, ओशो ने क्या किया। अरे भैया हमसे पूछ लो, हमारे बारे में तो ज्यादा अच्छा है।
हम ज़िंदा हैं।
और अतीत मुखी होने का कारण है कि हमें सिर्फ अच्छी अच्छी कहानियों में बचपन से इंटरेस्ट डाला गया। लेकिन अब मैं आपसे कहता हूं दूसरी बात, हम मोहम्मद के बारे में अगर पूछें तो थोड़ी सी मोहम्मद की भी पता लगती है कि मोहम्मद क्या चाहते थे। मोहम्मद चाहते थे कि लोग दुनिया अच्छी हो जाए, दो परिवार लड़ाई झगड़ा ना करें, एक यहाँ खाने को ना हो तो दूसरा अपने घर से उसे भोजन दे दे, ना दे सके तो कम से कम खुशबूदार ना पकाए। लेकिन जो चाहते थे मोहम्मद, क्या वैसी दुनिया हो पाई?
नहीं।
बिल्कुल नहीं।
चलो उनसे पीछे चलते हैं। राम चाहते थे राम राज्य हो जाए, किसी के घर में ताले ना पड़े, क्या वो हो पाया?
नहीं।
नहीं।
ओशो चाहते थे कि सन्यासी कम से कम सच्चे होके जिएं, एक कम्यून के रूप में जिएं, एक परिवार के रूप में जिएं, क्या ऐसा हो पा रहा है?
नहीं।
नहीं।
इसीलिए मेरा मानना यह है कि हमें अतीत के बारे में जानने की बजाय अतीत के इन सितारों ने कैसी दुनिया के निर्माण की बात की, हमें उस पर चिंतन करना चाहिए। और यही चिंतन एक सखा परिवार का काम है।
मैं अगर किसी से कहूँ कि कोई व्यक्ति मेरे पास ज्ञान के लिए आए, मैं इसका प्रचार करने अगर बैठता हूँ तो सीधे सी एक बात निकल के आती है, या तो मैं प्रवचन दूँ, ज्ञान ऐसा होता वैसा होता, उससे वो सोया हुआ आदमी अपना सोया हुआ गणना करके और अपनी दुनिया को सोए हुए बनाने लग जाएगा। मेरी बातों में हर बात तो मानेगा नहीं, चुरा लेगा मतलब की बात, मतलब की बात चुराएगा। अच्छा वो ठीक भी है, मतलब की ही चुराए, फालतू की क्यों चुराए? लेकिन मतलब की चुरा चुरा के ही तो सब अलग अलग हो गए, सबने अपनी मतलब की चुराई। मैं कहता हूं चलो वर्तमान में हम ओशो की बात कर लें, ओशो का क्या संन्यासी ओशो की सब बात मानता है?
बिल्कुल।
कोई एक संन्यासी लिया जो ओशो की सारी बात मानता हो। असली बात तो यह मानने की जरूरत भी नहीं, लेकिन वो कहता यही है कि यही आदमी सबसे अच्छा, फिर उसकी बातों के लिए लड़ाई भी लड़ लेगा दूसरों से। ओशो ने कहा कि अपने बच्चों के साथ नग्न रहो, भले ही आदमी अपने बच्चों के साथ नग्न नहीं रह रहा, लेकिन अभी ओशो की इस बात पे डिबेट रख दिया जाए तो ओशो का संन्यासी लड़ेगा, बात बिल्कुल सही, ओशो की सही। डिबेट में वो दूसरों को हरा देगा, खुद माने ना माने इसकी कोई चिंता नहीं। तो मैं यहां पे सिर्फ इतना कर रहा हूं, चुनाव की ही बात कर रहा हूं, लेकिन नए ढंग के चुनाव की बात कर रहा हूं। मैं अब धीरे-धीरे अपने परिवार को बढ़ाने की बात कर रहा हूं। मेरा भविष्य में काम नहीं होगा कि मैं बहुत शिविर लूं, मेरा काम नहीं होगा कि मैं बहुत लोगों को ज्ञान ध्यान और बुद्धत्व की बातें करूं। मैं जो मेरे अनुभव हैं उसके तहत मैं 10, 20, 50, 100, मैं अभी तक 100 की संख्या सोच पाया हूं। मैं अभी 100 लोगों का एक परिवार बना रहा हूं, जिसमें से 8-10 लोग मेरे पास हैं, बहुत क्यू में हैं, जिनमें से मैं चुनाव कर रहा हूं। तो मैं 100 लोगों का एक परिवार बना रहा हूं जो इस दुनिया से थक गए हैं। मैं उनका परिवार नहीं बना रहा जो बुद्धत्व पाने आए, मैं उनका परिवार नहीं बना रहा जो घर से परेशान है इसलिए आए। मैं भिखनंगों का परिवार नहीं बना रहा जिनके घर में खाने को नहीं, वो मेरे घर खाने आ जाएं। मैं 100 ऐसे लोगों का परिवार बना रहा हूं जो सब तरीके से अपने आप जी सकते थे संसार में संघर्ष कर करके, लेकिन उन्हें संसार की व्यवस्था में अब कोई रुचि दिखाई नहीं देती। अब संसार की व्यवस्था में कोई रुचि दिखाई नहीं देती। तो ऐसे मैं धीरे-धीरे 100 मित्रों का परिवार खड़ा कर रहा हूं।
वो परिवार एक आईना होगा। अगर कोई मुझसे कहता है कि स्वामी जी मैं धर्म जानना चाहता हूं, मैं आनंद जाना चाहता हूं, तो मैं सिर्फ उसे एक निमंत्रण दे सकता हूं, आएं और इस परिवार के बीच में कुछ दिन बिताएं। इस परिवार के बीच में दिन बिता के आप देख लें, आपके पास एक संसार का भी अनुभव है कि वहां परिवार कैसे होते हैं, और आपको मेरे परिवार का भी अनुभव हो जाएगा कि ये परिवार कैसा है। फिर आप चुनाव कर लें, फिर आप ऐसा कर लें कि अपने परिवार को जाके या तो यहां के जैसा बनाएं या फिर आप यहीं रुक जाएं। तो एक तरीके का मेरा जो परिवार है वो एक आईना होगा इस समाज के लिए, जहां एक तरफ हर घर में भाई भाइयों में भी जूते चल रहे हैं प्रॉपर्टियों के लिए, वहां यहां पे किसी की कोई प्रॉपर्टी नहीं है, कुछ नहीं है, लेकिन किसी के जूते नहीं चल रहे।
हम्म। हाँ।
जहां एक तरफ बाप भी बच्चे को बड़े होके कि अब कमाएगा, तेरी अपनी जिम्मेदारी है, तू जो मर्जी होकर, ऐसी बातें थोप रहा है, वहीं दूसरी तरफ मेरे परिवार में किसी बच्चे को यह चिंता करने की जरूरत नहीं है कि वो क्या खाएगा, कैसे कैसे उसका भविष्य चले। जब मैं ये बातें कह रहा हूं तो मेरी बातों के कहने में अतीत के क्वेश्चन वो हुए कि स्वामी जी बुद्धत्व कैसे घट जाए, कुंडलनी कैसे जग जाए, लेकिन अब क्वेश्चन ये होने चाहिए कि इस परिवार को हम और बेहतर कैसे बनाएं। आप सब किसी ना किसी परिवार से जुड़े रहे, आप सबके परिवारों की अलग-अलग तरीके की दिक्कत रही, ठीक है।
हम्म।
तो मैं ये चाहता हूं कि उसके तहत आप मुझसे पूछ सकते हैं कि इस परिवार में उस दिक्कत का क्या सॉल्यूशन होगा, क्या इस परिवार में वैसी दिक्कत खड़ी नहीं हो जाएंगी। उसके संबंध में आप मुझसे प्रश्न करेंगे तो निश्चित ही आप मुझे सिखाएंगे और मुझे एक ऐसा अवसर मिलेगा कि मैं इसको और अच्छे सुधार कर सकूं।
हम्म।
अभी तक के बुद्ध पुरुषों ने आपको सिखाया, मैं ये चाहता हूं आप मुझे सिखाएं, मैं ये चाहता हूं आप मुझे सिखाएं। असल में आप जिस भविष्य को चाहते हैं, और क्योंकि सब अलग-अलग हैं, हर व्यक्ति अपना एक भविष्य चाहता है, लेकिन भविष्य चाहने में कभी भी वो चीज नहीं चाहते जो आपके दुख का कारण रहे। यही तो होता है।
हाँ।
बिल्कुल।
हम भविष्य में अपने परिवार में वो चीज तो नहीं चाहते जिससे दुख हुआ। हमारे किचन में कभी सिलेंडर फट गया तो कभी हम भविष्य में ये तो नहीं चाहते सिलेंडर फटते रहे।
हाँ, नहीं चाहते।
हमारे घर में हमारे पिता से कभी हमारा मतभेद हुआ तो हम भविष्य में ये तो नहीं चाहते हमारे घर में मतभेद बने रहे। तो निश्चित ही हर व्यक्ति को पता है कि उसका भविष्य कैसा होना चाहिए।
हर व्यक्ति को पता है ना कि उसका कैसा भविष्य होना चाहिए।
हम्म।
तो आप बताएँ कि जैसा भविष्य आपका है, अभी अगर यहाँ बैठे हैं जो भी सात आठ लोग, दस लोग, अगर सभी लोग अपने भविष्य के बारे में बताएँ कि वो भविष्य में ऐसा परिवार चाहते हैं, तो मात्र दस लोगों की सोच को पूरा लिख लिया जाए और मात्र दस लोगों की सोच के आधार पे भी एक व्यवस्था बना दी जाए, बिल्कुल वैसी जैसा वो भविष्य चाहते हैं, तो मैं कह रहा हूँ यही धर्मों का भविष्य है।
बिल्कुल।
सही है।
और दस लोग कोई बहुत डिफरेंट नहीं है। मनोवैज्ञानिक कहते हैं कि आदमी कितना भी भिन्न हो ले, लेकिन मनोविज्ञान सबका एक जैसा है। दस लोग अलग-अलग व्यवस्था के हो सकते हैं। आप में से यहाँ कोई भी रिश्तेदार नहीं बैठा हुआ है, सब अलग-अलग जगह से हैं। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ लोग यहाँ बैठे हैं, ठीक है।
ठीक है।
आप में से ये बताएँ कि मैं किसी के घर गया हूँ?
नहीं।
नहीं गए।
मैं तो किसी के भी घर नहीं गया, लेकिन आठों लोग मेरे घर में बैठे हुए हैं।
हाँ। सही है।
क्या आपस में हम मतभेद हैं?
बिल्कुल नहीं।
लेकिन आठ दस लोग जब बिना मतभेद के एक जगह रह सकते हैं, जिनमें से कोई भी किसी के घर नहीं गया है। अभी तो मैं ये कह रहा था कि मैं आपके घर नहीं गया, लेकिन आप ही बताएँ क्या एक दूसरे के किसी के घर गए हैं?
नहीं।
चलिए आप दो थोड़ा बहुत हो सकता है गए हों, लेकिन बाकी लोग नहीं गए। जब हम बिल्कुल अनजान लोग इकट्ठे होके एक जगह सही से रह सकते हैं, जहाँ ना किसी पे ताले हैं, ना बहुत झंझट है, ना बहुत नियम कानून, तो सबको अपनी चेतना के खिलने के अवसर मौजूद हैं। रिश्ते नातों में आठ लोग होते हैं एक ही घर में, आठों जानते हैं सबके बारे में और जीवन को नर्क बना के फेंक दिया। तो आखिर वो भी आठ हैं। आप आठ लोगों से भी मैं अपनी बातें आपकी लिखवाऊं कि आप भविष्य कैसा चाहते हैं, आप आठों लोग जो लिखो, मैं गारंटी से कहता हूँ कोई भी लोग बुला लो, उनमें जो आप लोग बातें लिखोगे लगभग वही बातें वो भी चाहते हैं, मैच कर जाएँगी। यानी कि आठ लोग अलग-अलग तरीके की सोच रखने के बावजूद एक जगह आनंदित रह सकते हैं, लेकिन हर घर में सात आठ लोग इकट्ठे रह रहे हैं और जीवन को नर्क बनाया हुआ है।
रीजन यही है कि उनके पास एक आईने की कमी है।
हम्म।
आईना नहीं है कि हम देखें कहाँ जाके। हम यहाँ कॉलोनियाँ बनाते हैं, हम यहाँ सोसाइटियाँ बनाते हैं। सोसाइटी में एक सैंपल फ्लैट होता है, जब कोई खरीदने जाता है तो ये सैंपल फ्लैट है, देख लीजिए। हम बाहर के मकानों का कंस्ट्रक्शंस का सैंपल देख सकते हैं, लेकिन एक परिवार की जीवन शैली कैसी होनी चाहिए इसका कहीं कोई सैंपल दिखाया जाता है?
ना।
कहीं दिखाया जाता हो बोले तो हमें एक सैंपल परिवार बनाना है, हमें एक, एक सैंपल परिवार बनाना है। अगर हम ये सैंपल परिवार बना पाए तो क्या घटेगा उसकी बात कर रहा हूँ। मैं समझता हूँ यहाँ जितने बच्चे बैठे हैं इनमें से किसी को बुद्धत्व तो नहीं चाहिए, एक को छोड़ के।
Not at all. Not at all.
नहीं तो चलो एक नहीं नहीं, लेकिन एक को चाहिए, वो भी कोई बुरी बात नहीं है,
हाँ।
मुझे चाहिए।
मैं गलत नहीं कह, हाँ, आपको चाहिए ठीक है, मैं मैं फिर कह, चलो दो को चाहिए, वो बुरी बात नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ बुद्धत्व गलत बात, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ क्या इनके बुद्धत्व के कारण आप दूसरे की इंसल्ट करना या दूसरे को गलत करने का अधिकार है?
नहीं।
नहीं।
तो यदि दस लोग रहें, हम कहते हैं किसी को अच्छा जीवन मिल गया, उसे घर छोड़ने की याद नहीं आई, ये क्या अच्छी बात नहीं है?
ऐसी बात है।
अगर आपके परिवार में आपको परिवार छोड़ने की याद भी ना आए या परिवार के बीच के कलेश आपको ये ना कहे कि ये चीज गलत है, तो मैं कहूँगा और स्वर्ग क्या होता है? बुद्ध घर से निकल गए, कहानी ये तो कहती है कि बुद्ध घर लौटे, लेकिन कहानी ये नहीं बताती कि बुद्ध घर क्यों लौटे।
सही है। हम्म।
भाई बुद्ध को क्या मच्छर ज्यादा काटने लगे थे, मच्छरदानी लेने लौटे?
नहीं नहीं, जो आनंद मिला उसको बांटने के लिए।
आनंद बांटने नहीं लौटे, वो ये बताने लौटे कि पापा जी ऐसे ऐसी घर में दिक्कतें थी, अगर ये सॉल्व कर ली जाए तो मामला अच्छा हो सकता है।
तो ऐसे ऐसा?
हाँ और क्या भाई, आनंद बांटने आए होते तो गेट पे आते ही कहते सब विपश्यना करो।
ओके।
नहीं, कहानियाँ छुपा ले जाती हैं बातों को।
हाँ, ऐसा होता है।
हम असल में जब बुद्ध की कहानी लिखते हैं तो बुद्ध के प्रेमी बुद्ध की कहानी लिखते हैं, तो वो उनको उनको महिमा मंडित करते हैं।
हम्म।
वो कहते हैं कि बुद्ध घर लौटे, करुणा के कारण लौटे।
हम्म।
करुणा नहीं, इतने समय बाद उन्हें यह पता लगा, जागरण के बाद पता लगा कि अगर परिवार ही अच्छा होता तो घर छोड़ने की जरूरत ही नहीं थी।
ओके। हाँ, तो सबका घर में
तो वो घर बताने लौटे। अच्छा, बताने तो लौटे, लेकिन जब बताने लौटे तो पिता ने कहा आ गया साला बेवकूफ वापस। मैं ये अनुभव से कह रहा हूँ। मैं जब शांत होकर अपने घर में था तो लौटता था, पिता सोचते थे साले लगता है साला अब इसको अकल आ गई।
अब मैं सोच, मैं उन्हें बताया करता था। अब मेरे घर में मेरे पिता की लड़ाई ये थी कि पिता कहते थे ये जो दुकान है इससे घर के घर से चलना मुश्किल है और तू लोगों को पैसा बांटता है। और मैं कहता था पापा तुम्हारे पास जो संपत्ति है, तुम्हारे पास जो दुकान है, इससे दस लोगों के घर चल सकते हैं, तुम अकेले के लिए बस जानो। हमारी लड़ाई इस बात की रही।
हम्म।
मैं तो दसियों के लिए करने को यार, अब वो एक ही के लिए करके दिक्कत में। मैं आज भी इतने बच्चों को पालन पोषण कर रहा हूं, फकीर आदमी। लेकिन फिर हम इस पे जब हमने ये बात कही तो इस पे बहुत सारे चिंतन उठेंगे, फिर परिवार के खर्चे कैसे चलेंगे, आप लोगों के दिमाग में आ रहा होगा। नहीं तुम्हें नहीं आ रहा, तुम्हें पता है ना। लेकिन बहुत चिंतन आते हैं, परिवार के खर्चे कैसे चलेंगे स्वामी जी। फिर अगर पूरी, फिर ऐसे भी, ऐसे भी लोग ऐसे करो, अगर पूरी दुनिया ही घर छोड़ देगी फिर कैसे होगा? अरे भाई जब छोड़ेगी तब उसकी सोच लेंगे, अभी तो नहीं छोड़ दिया। अभी तो आठ अरब आदमी हैं, मैं अभी तो, अभी तो आईने की सोच रहा हूं।
अपन तो सो सो की बात करें सो आईने की।
हाँ, मैं सौ आईने की नहीं सोच रहा हूं, सौ लोगों का मिला हुआ एक आईना है।
अच्छा। सो लोगों।
मतलब ये जो मिला हुआ परिवार है ये आईना है, और इसमें डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर हैं, ये सब डिफरेंट डिफरेंट। इसमें से आप एक बच्चे को भी, दो बच्चों को एक जैसा नहीं बता सकते। आप मेरे पास जितने बच्चे सब डिफरेंट टाइप कैरेक्टर हैं, ये दो आप इनसे मिलके देख लीजिए, इनका इंटरव्यू लेके देख लीजिए, सब अपनी राम कहानी अलग अलग कह रहे होंगे। <laughs> लेकिन इतनी अलग अलग राम कहानी कहने वाले भी एक साथ मस्ती से रह लेते हैं। सब अलग अलग राम कहानी कहने वाले हैं, सबके स्वाद डिफरेंट हैं। कोई नॉनवेज खाता है, कोई नहीं खाता है, कोई वाइन पीता है, कोई नहीं पी लेता है, कोई प्रेम में इंटरेस्टेड है, कोई प्रेम में बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है। <laughs>
बुद्धत्व।
नहीं, शायद वो प्रेम से डर गया होगा इसलिए इंटरेस्टेड नहीं है।
अभी अभी मैंने वो शायद ना लगाएं, मैं किसी भी शायद किंतु परंतु पे बात करने नहीं बैठा हूं।
आप पूछ लेना।
ठीक है।
जो है मैं उसी की बात कर रहा हूं। किंतु परंतु पे हम कहां अटके रहे हैं? किंतु परंतु बहुत हो गया। मेरे भविष्य में, मैं जिस भविष्य की बात करता हूं वहां किंतु परंतु होगा ही नहीं। वहां किसी भी तरीके का कोई बॉस नहीं होगा, किसी भी तरीके का कोई झंझट नहीं। हां, समझदारी की बात कहूं तो मैं थोड़ा समझदार हूं, इसलिए मैं चुनाव कर सकता हूं कि किस ढंग से इस समझदारी को बढ़ाया जाए। लेकिन मैं भी कोई मालिक नहीं हूं,
हम्म।
मैं भी कोई मालिक नहीं हूं। मैं इस व्यवस्था को पिरोने का एक काम कर रहा हूं, क्योंकि मैं थोड़ा सा समझदार ज्यादा पाता हूं। लेकिन मेरी कोशिश यह है कि सबकी समझदारी का सम्मान होना चाहिए।
हम्म।
कई बार लोग अब ये भी प्रश्न कर लेंगे मेरे उस पे कि आप जब चले जाओगे तो क्या होगा? तो मेरे जाने से पहले मैं एक समझदार बना के जाऊं।
सही है।
भाई एक प्रधान सेवक होता ही होता है, एक समझदार सेवक भी हो जाएगा जो एक व्यवस्था को चला सकता है। आखिर पूरी दुनिया का मैनेजमेंट कौन कर रहा है? कोई एक व्यक्ति तो नहीं कर रहा, लेकिन दुनिया चल रही। उसी तरीके से जिस तरीके से यह समाज बिना किसी मैनेजमेंट के चल रहा है लेकिन दुखी है, तो मैं थोड़ी सी समझदारी के साथ कह सकता हूं कि एक सुखी समाज भी बिना मैनेजमेंट के चल सकता है। जब दुखी समाज बिना मैनेजमेंट के चल रहा तो एक सुखी समाज बिना मैनेजमेंट के क्यों नहीं चल सकता?
बिना मैनेजमेंट के कैसे चल रहा है?
मैनेजमेंट का मतलब बिना किसी के मालिक, बिना वोटिंग किए, बिना कोई झंझट किए, मैनेजमेंट मतलब ये होता है, तो उसके चल सकता है।
हाँ
तो मैं जिस, अब मेरा जो काम है, जिसके लिए मैंने कहा था कि मैं कुछ समय बाद अपनी बात रखूंगा कि मैं क्या सोचता हूं, आज तक मैं क्या करता रहा वो वही था। मुझे लगा वो सब बड़ी बढ़िया बात कह गए, सबको ध्यान करा लो, करा के देखा, प्रयोग असफल है। कोई ध्यान की विधि ऐसी बताई नहीं जा सकती जिससे दुनिया, दुनिया को सुधारा जा सके। मुझे कोई बता दे कि एक प्रयोग ऐसा जिससे पूरी दुनिया को सुधारा जा सकता है, तो पहली बात तो वो जो प्रयोग कर रहा है मुझे वही सामने आ जाए, क्या वो सुधर गए?
नहीं सुधरे।
तो इसलिए कोई प्रयोग नहीं हो सकता, कोई ऐसी सोच नहीं हो सकती, ना नॉन वेज की ना वेज की, जिसे सब पे लागू किया जा सके। कोई ऐसा कपड़ा नहीं हो सकता जिसे सबको पहनाया जा सके। कोई ऐसी टोपी नहीं बनी जो सब लगाने को राजी हो। कोई ऐसा तिलक नहीं बना जिन्हें सब अपने माथे पे रगड़ना चाहें। तो फिर क्यों ऐसा हो सकता है कि हमारे यहां एक जगह ऐसी हो सकती है कि परिवार के बीच में एक कमरे में बैठा है, एक अपना अल्लाह अकबर कर रहा है, दूसरा राम की घंटी बजा रहा है, कोई बुरी बात नहीं। अगर तू राम से राजी है तो हो जाए, इसमें मुझे क्या दिक्कत। अगर कोई मोहम्मद से राजी है तो इसमें मुझे क्या आपत्ति, और किसी को भी क्या आपत्ति होनी चाहिए। लेकिन तुम गलत हो हम सही हैं, इसके चक्कर में बड़ा झंझट है। ये एक परिवार, मैं इसको सिर्फ एक परिवार ही नाम दे रहा हूं। मैं इसको, मैंने कहा ना, मैं आश्रम वाश्रम नाम नहीं देना चाहता, लेकिन यही मेरा भविष्य है। मैं अब इस संभावना पे काम करूंगा। फिर मैं कह रहा हूं, जरूरी यह भी नहीं है कि मैं जो कह रहा हूं सही हो, लेकिन कम से कम मनोवैज्ञानिक आधार पे, चिंतन के आधार पे जितना मैं देख पाता हूं, मुझे ये बाकी सबसे ज्यादा सही लगता है। क्योंकि बाकी सब प्रयोग तो हो गए, आश्रम के प्रयोग हो गए, असफल रहे।
ध्यान के सब प्रयोग हो गए, असफल हैं ये आप सबको भी पता है। कितनों की कुंडलनी जगी है सबको पता है। अगर दो चार धोखे से जग भी गए हों तो वो माफ किए जा सकते हैं।
धोखे से जगते धोखे से जगते हैं।
मैं कह रहा हूं धोखे से जग गए हों, मैं उन्हें धोखे से इसलिए बोल रहा हूं कि अगर कोई प्रोसेस होता तो सब पे लागू होता। अब ये कुर्सी है, ये एक प्रोसेस है, इस पे सब बैठ सकते हैं।
प्रोसेस तो होता है लेकिन कोई ऐसे करना नहीं चाहता ना।
मैं, मैं वही तो कह रहा हूं।
हम्म।
आप ये सोचते हैं कि प्रोसेस होता लेकिन सब करना नहीं चाहते। मैं दूसरी बात कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं सब उस प्रोसेस के योग्य नहीं होते।
हम्म। हाँ इसलिए।
आपका कुर्ता है, ये मैं पहनना तो चाहता हूं लेकिन मैं इसमें फिट नहीं आता, ये फट जाएगा। आप प्रोसेस वो चीज होती है जो फ्लेक्सिबल हो, जो हर एक के, पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, जिसमें मिला दो लगे उस जैसा।
हम्म।
पानी जैसा व्यवस्था हो हर एक के लिए।
हम्म।
अब चाहे कोई बॉयल करके पिए, चाहे मिनरल पी ले, चाहे नाले का पी ले, चाहे नदी का पी ले, सब पी रहे हैं, हर तरीके का पानी चल रहा। गाय भैंस नालों में बहता पानी भी पी लेते हैं, जान सुअर है वो गंदगी में ही पल रहा है।
यस।
बहुत से लोग उसी को फिल्टर करके बड़ी अच्छी अच्छी जो है तरह से पी रहे हैं, लेकिन पानी सबके काम का। वो उसके अलग-अलग रंग हैं लेकिन सबके काम के।
बिल्कुल।
तो उसी तरीके से मैं इस परिवार की सिर्फ एक अभी मैं कह रहा हूं कि हो सकता है कि जरूरी नहीं कि मैं सही हूं, लेकिन फिर भी ये प्रयोग मुझे लगता है कि इस पे काम होना चाहिए और मैं इस काम को करने के लिए अब पूरी तरीके से तैयार हूं। मेरा सिर्फ यही चिंतन है कि अब ये परिवार बढ़े और ये परिवार बढ़ के अभी तक जो मेरी सोच आती है मात्र 100 लोगों का भी परिवार, अब ये 100 लोग कैसे बुद्ध नहीं चाहिए मुझे, मैं कोई 100 बुद्धों को नहीं तलाश रहा हूं, कहीं गलती में पड़ जाओ कि 100 बुद्ध चाहिए। मुझे तो सिर्फ वो 100 लोग चाहिए जो ये कहने को तैयार हों कि हमने पूरी समाज की व्यवस्था देख ली, उसमें अब हमें लगता नहीं कि हम रह पाएंगे, हमें इस समाज की व्यवस्था भाती नहीं। जिनको अभी पत्नी बच्चों का ख्याल भाता है वो अभी हमारे लायक नहीं है, जिनको अभी माँ बाप के दर्द दिखते हैं वो भी हमारे लायक नहीं है। इसका मतलब उनको अभी वहां पे रहना चाहिए। लेकिन जो माँ बाप का करके भी थक गए, जो पत्नी बच्चों के लिए करके भी थक गए, जो प्रेम प्रेम सब ढूंढ ढांड के भी थक गए, जो सब तरीके से थक गए, अब वो चाहे 20 साल के हों, चाहे 50 साल के हों, चाहे 80 साल के, वो स्त्री हो कि पुरुष हो, वो कोई भी हो सकता है, लेकिन जो थक गए, मेरे को बस सिर्फ ऐसे 100 लोग चाहिए। और मुझे लगता है कि थके हुए की संख्या ही करोड़ों में है।
हम्म।
तो मुझे सौ लोग आसानी से मिल जाएँगे। मैं बुद्ध नहीं ढूंढ रहा, मैं तो मैं तो बुद्ध ढूंढ रहा हूँ। जिन्हें समाज कहता है बुद्धू, मेरे पास जो भी आते हैं उनके घर वाले मुझे गालियां देते हैं। वो कहते हैं मेरा लड़का पागल हो गया, वो बैठा है ओशो सन्यासी का बच्चा, उसके माँ बाप ओशो सन्यासी, उसका भाई ओशो सन्यासी। पहले आया था इस चक्कर में कि ओशो कुंभ में जा रहे हैं, घर वालों ने भेज दिया जाओ ओशो का काम है। अब वो कहता है कि हमें स्वामी जी के साथ ही रहना, जाना नहीं। और उसके घर वाले जो कि ओशो सन्यासी हैं वो कहते तू पागल हो गया। <laughs> वो कहते तू पागल हो गया, तू कहां चक्कर में पड़ा।
लेकिन घर वालों ने ही भेजा था ना?
घर वालों ने भेजा था, भेजा था व्यवस्था के तहत, लेकिन अव्यवस्थित आदमी के चक्कर में पड़ गया।
हाँ। ओके। ओके।
अब घर वाले नाराज।
हाँ।
मेरे को तो जो जुड़ेगा उसे सब बुद्धू ही कहेंगे, तो मुझे सौ बुद्ध नहीं चाहिए, मुझे सौ बुद्धू चाहिए।
हम्म, आप बुद्ध बना लेंगे।
नहीं, मुझे नहीं बुद्ध बनाना, मैं बुद्धुओं को ही बुद्धत्व का टैग लगा दूंगा। मैं बुद्धुओं के ही माथे पे लिख दूंगा ये बुद्ध हैं।
हाँ। तो आपको वो, वो बुद्धू क्यों चाहिए?
मैं क्या कह रहा हूं, मुझे जो बुद्धू चाहिए, मैं नहीं बुद्धू कह रहा, उन्हें दुनिया बुद्धू कह रही।
ओ ओके।
हर घर में एक बच्चा कम से कम ऐसा है जिसे उसके घर वाले कहते हैं साला बेवकूफ।
हम्म।
मुझे वही चाहिए, मुझे वही चाहिए। लेकिन जो पूरे तरीके से इस तरीके से निकलने को तैयार है, मैं फिर यहां पे आ जाता हूं अपनी एक वैसी बात जो मैंने कई बार कही। कबीर कहते थे जो घर बारे आंकड़ा चले हमारे साथ। मैं लगभग वही बात कह रहा हूं कि जिन्होंने अपने घर को कुछ नहीं कर पाया, ऐसा नहीं, ये जो जितने बच्चे हैं मेरे पास बैठे, ये अपने घरों में असफल बच्चे हैं, ये अपने घर नहीं संभाल पाए, इन्हें अब लगता भी नहीं संभालना है। संभाल सकते थे अगर प्रयास करते रहते, पूरी जिंदगी लगा देते, एक घर संभाल लेते। वो पीछे बैठा, उस, वो शादी नहीं कर रहा, बच्चे नहीं बढ़ा रहा, उसकी माँ परेशान,
ओ ओके।
वो बैठी है ना, वो बैठा, ये बैठा, ये सब वो हैं जो अपने घरों में गलत समझे गए, तो अपने घरों में एक तरीके से गलत समझे गए, सही भी समझे गए हों तो उनके आधारों पे सही समझे गए, लेकिन इनके खुद के आधार जब ये बोलेंगे तो गलत ही माने जाएंगे। इनके आधारों पे सही नहीं समझे गए, वो उनके आधारों पे तो सही मानने को तैयार हैं। बच्चा कमाता हो, हाँ सही है, मेरा बच्चा तो बहुत बढ़िया, वो तो स्वामी जी के पास जाकर बिगड़ गया। नहीं, तुम्हारे घर में वो इसलिए नहीं रहा क्योंकि तुम अपने आधार पे रखते थे,
हम्म।
और मैंने इन बच्चों को इनके आधार पे चाहा, मैंने इनके आधार पे चाहा।
हाँ।
मैं इनको इनके तरीके से रूट्स देना चाह रहा हूं। मैं यहां किसी पे कोई बात थोपता हूं,
नहीं।
मैं किसी पे कोई भोजन थोपूं, कुछ थोपूं, नहीं थोपता। मैं तो कहीं देखने भी नहीं जाता तुम लोग किचन में क्या बना रहे। अपने अपने तरीके से चलो। मैं तुम्हारे आधारों पे तुम्हें खेलने की एक एक व्यवस्था दे रहा हूँ। हाँ, जिस दिन यहाँ पे ये बच्चे कोई खिल जाए, फिर इनकी मौज है, ये जा सकते हैं। ना खिलें, ये ये भी कह के जा सकते हैं कि ये गलत है, ये व्यवस्था गलत है, ये भी कह के जा सकते हैं, लेकिन वो भी इनकी मौज। लेकिन अगर यहाँ से कोई जाता है, मैं एक बात तो गारंटी से कह सकता हूँ, क्योंकि मेरा अनुभव है, बहुत लोग यहाँ से गए भी हैं बहुत सालों में। एक बात तो पक्का अनुभव है कि वो किसी बाबा के प्रवचन में फिर बैठा सुनता नहीं। उसने एक बाबा को इतना सुन लिया कि फिर किसी दूसरे बाबा की जरूरत नहीं पड़ती। हाँ, बल्कि मेरे पास जाने वाले कुछ बच्चे बाबा जरूर हो गए, तो उन पे भी हम काम करेंगे कि उन क्यों कारण रहे कि वो बाबा हो गए, कौन सी कमियाँ मुझसे रही कि उनको बाबा होना पड़ा, वो और भी कुछ हो सकते थे, बाबा ही क्यों हुए, उसमें मेरी कमी भी है, एक व्यवस्थागत कमियाँ हैं, उन पे भी चिंतन करेंगे। तो ये जो मैंने आज बात कही कि ये होगा धर्मों का भविष्य, मेरा भविष्य ये है कि मैं इस जगत के मकान में एक आईना दूँ, मैं प्रेम दूँ, करुणा दूँ, ये सब नहीं चाहता। मैं एक परिवार चाहता हूँ। वो परिवार अपने आप में एक प्रेम की प्रतिमूर्ति होगा। आईने को देखते हो, आईना कितना प्यारा है। कोई व्यक्ति क्रोध में आके उसे तोड़ देता है, वो कुछ नहीं बोलता। जब कोई व्यक्ति किसी आईने को क्रोध में तोड़ता है तो वो आईना उसी व्यक्ति को उसके सौ रूप दिखा देता है, सौ चेहरे दिखा देता है।
हम्म।
और अगर आप उसको एक ही चेहरे से देखो तो आपको संवारना सिखा देता है।
यस।
आईने के बगैर कोई घर नहीं होता। वैसे मेरे घर में कम आईने हैं, <laughs> मेरे घर में थोड़े कम आईने हैं, क्योंकि हम लोग एक दूसरे के लिए आईना बने।
दो हैं केवल।
दिव्या को मेरे घर से कोई शिकायत नहीं रहती सिवाय एक के कि डैड एक बड़ा आईना लगवा ले। <laughs> दिव्या ने आज तक और कुछ नहीं मांगा।
मैंने एक ही बार कहा
<laughs> चलो एक ही बार सही। दिव्या ने एक ही चीज मांग, एक बड़ा आईना लगा लें।
क्योंकि आने वाले भी मांगते हैं कभी कभी।
मैं, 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 मैं वो आईना क्यों मांगते हैं? सब कुछ नहीं मांगते, आईना क्यों मांगते हैं? क्योंकि आईना उनके खुद को देखने के काम आता है। एक मैं आईना एक सिंबल दे रहा हूं, इसको आईना मत पकड़ लेना कि हम लोग आईना कम्यून हो गए, जो आया हम आईने दे दे रहे।
हम्म सिम हाँ।
<laughs> ऐसा नहीं होगा कि हम आईने देते रहें।
रिटर्न रिटर्न गिफ्ट
गिफ्ट में आई।
हाँ, गिफ्ट में आए, हाँ स्वामी जी आए, ये आईना ले जाइए, वो आईना लिए बैठा, पता नहीं अच्छा बैडमिंटन बैटमैन।
रिटर्न गिफ्ट
भेज दें आपको
तो मैं नहीं नहीं मैं मैं सिर्फ एक कहना ये चाह रहा हूं, कहना ये चाह रहा हूं कि आईना ही असली समाज की जरूरत है।
गिफ्ट में।
आईने का मतलब जिसमें हम अपने को देख सकें, निहार सकें, और वो सामाजिक तौर पे वो संबंध कैसे हों, कैसे जिएं, कैसे उन चीज़ों पे काम कर सकें, परिवार की व्यवस्था कैसे चलती है। हम भी अपने परिवार की व्यवस्था चलाएंगे। अभी ये भी क्वेश्चन आएंगे, फिर हम उस पर बात करेंगे कि ये कैसे हों। तो अभी मैंने जो आप लोगों से कहा, मैं आप लोगों से विनम्र निवेदन करता हूं, देखने वालों से और यहां बैठ के सुनने वालों से, कि अब आप इस व्यवस्था में क्या-क्या चीजों की जरूरत पड़ती है, कि आपके हिसाब से क्या-क्या चीजें हों, आप उसको मेरे सामने क्वेश्चन के रूप में लाएं, और वो चीजें मुझे क्वेश्चन के रूप में आप लाएंगे, लेकिन मैं उसको आंसर के रूप में देखूंगा और मैं अपनी इस व्यवस्था में उसको कैसे लागू कर सकूं इसका प्रयास करूंगा। अभी तक ऐसा रहा कि एक बुद्ध पुरुष कहता था ध्यान करो, ऐसे बैठो, यम नियम कानून लागू करो, और आप लागू कर नहीं पाते थे। अब मैं दूसरी बात कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं आप बताओ कैसा चाहिए परिवार और मैं करूंगा उसको लागू, लेकिन किस ढंग से करूंगा उस पर चर्चा कर लेते हैं कि वो ढंग ऐसा हो कि किसी के शोषण का ढंग ना हो। जैसे कोई ये कह सकता है कि फॉर एग्जाम्पल कोई ये कह सकता है स्वामी जी हमें अपनी मर्जी से चीखने चिल्लाने की आज़ादी मिलनी चाहिए। भाई तो तू चीख चिल्ला ले, इसमें कोई बुरी बात नहीं, लेकिन किसी के नींद ना खराब हो जाए इसका ख्याल रखा जाना चाहिए। भाई तुम्हें चीखने की आज़ादी, उसे सोने की आज़ादी, तो उसकी व्यवस्था कैसे होगी?
नहीं स्वामी जी।
मैं मैं जो बात कह रहा हूं मुझे कह लेने दीजिए। मैंने कहा जो मुझे कहना था मैंने कह दिया कि मैं अब भविष्य क्या चाहता हूं, मैं अपनी बची हुई जिंदगी इसी पे लगाऊंगा। इसमें मैं नानक से भी चुरा सकता हूं, ओशो से भी चुरा सकता हूं, मैं चोर आदमी सबसे चुरा लूंगा, भाई मैं तो सबसे चुरा लूंगा, अच्छी चीज तो मैं चुराऊंगा, लेकिन क्योंकि वो है आपके ही जगत के लिए, तो आप अपने जगत में रहते हुए किन चीजों की कमियां पाते हैं। कमियां बाहर की जरूरतों से लेके अंदर तक की जरूरतों की बात कर रहा हूं, बाहर जगत की चीज भी कह रहा हूं। आप अच्छा किचन चाहते हैं, अच्छा प्लेट चाहते हैं, उनकी भी बात करेंगे, लेकिन अच्छा स्वभाव चाहते हैं, रोने की आजादी चाहते हैं, चीखने की आजादी, मतलब वो सब बातें आप कर सकते हैं। तो मैं अभी एक छोटी सी बात की कि अभी मैं इसमें विराम लूंगा। विराम लेने के बाद आप लोग मुझसे इसी संबंध में चिंतन नहीं करेंगे, आप लोग अपने प्रश्न लिख लेंगे, फिर मैं अगली मीटिंग में जब बैठूंगा तो उस पर बात करेंगे, बीच वक्त में छेड़ेंगे नहीं।
बिल्कुल।
ये मैं बिल्कुल स्पष्ट कह दूं, जो छेड़ेगा मैं उसको छेड़ दूंगा।
छोड़ देंगे।
आ, छोड़ देंगे हम, अच्छी बात है कि छेड़ने के बजाय मैं उसको छोड़ दूँगा।
छेड़ते नहीं छोड़ देंगे।
तो आप लोग <laughs> अपने प्रश्नों को तैयार करें, आप लोग अपने तरीके से कैसा होना चाहिए। मुझ पे संदेह, इस व्यवस्था को चलाते हुए कौन-कौन से संदेह आ रहे हैं उन पे भी बात करेंगे। तो हम लोग वन बाई वन इस पे चीजों को उठाएँ और हम फिर आप लोग आपस में इस पे बात कर सकते हैं कि क्या, लेकिन मैं चाहूँगा कि आपस में बात ना करके अपने अपने अंदर से निकलने दे चीजों को, उनको एक कागज पे उतारें और वन बाई वन हम उन चीजों को उठाएँगे। अगर दो लोगों की आपस में मैच करती हुई बातें हैं तो वो एक की जब उठेगी तो दूसरे को पता लग जाएगा उसने आंसर मिल गया, तो वो उसको हम नहीं करेंगे दोबारा। ठीक है? तो हम एक कैसा भविष्य हो, धर्मों का भविष्य, ये धर्मों का भविष्य है। अभी तक था कि हम सारे धर्म हमको अतीत में ले जाने का काम करते थे। अभी भी बहुत से बाबा बैठे हुए हैं, आओ हम आपको बताएँ शंकर कैसे जीते थे। और मेरे पास कोई आया ना अगर कि मुझे शंकर की तरह जीना है तो पहले तो उसके गले में सांप डाल दूँगा और माइनस और माइनस डिग्री टेम्परेचर में उसे छोड़ दूँगा, फ्रिज के अंदर बैठा दूँगा।
प्रैक्टिकली प्रैक
मेरे पास मेरे पास हिमालय नहीं है, मेरे पास, हाँ बस मेरे पास कोई हिमालय नहीं है, मैं उसे फ्रिज में बैठा दूँगा।
प्रैक्टिकली देख लो कैसे जीते।
किसी को शंका होना नहीं है, लेकिन लेकिन व्यर्थ के क्वेश्चन करता है तो बात भटक जाती है। तो इसलिए मैं अतीत में नहीं जाना चाहता। धर्मों के अतीत हुए हैं, आज तक सभी धर्म अतीत में ले गए और वो अतीत में खुद नहीं जाना चाहते थे। मोहम्मद तुम्हें भविष्य देना चाहते थे, राम तुम्हें भविष्य देना चाहते थे, नानक तुम्हें भविष्य देना चाहते थे, सबने तुम्हें भविष्य देना चाहा, लेकिन तुमने उनसे अतीत की मांग की, इसलिए धर्म अतीत मुखी हो गया। हर धर्म अतीत की तरफ जा रहा है। लेकिन मैं जिस धर्म की बात कर रहा हूं ये भविष्य है, धर्मों का भविष्य है, ये अतीत की तरफ ले जाने का काम नहीं करेगा। तो इसलिए मैंने जो कहा, अभी हम विराम लेंगे, आप मुझे जब कहेंगे मैं फिर बैठूँगा इस पे बात करने के लिए। आपके प्रश्न तैयार होने चाहिए, अभी इस पे नहीं।